मेजर बिक्रम जीत कमरपाल देश में चल रही कोरोना वाइरस की भीशन तबाही ने एक और हुनरमंद इनसान हमसे छीन लिया कोरोना वाइरस की चपेट में आए पूर्व आर्मी अफसर और अभिनेता मेजर बिक्रम जीत कमरपाल की मृत्ति हो गई साल 2003 में अभिने की दुनिया में डेब्यू करने वाले मेजर बिक्रम जीत कमरपाल मात्र 52 साल की उम्र में दुनिया से चले गई इनके इस तरह से जाने से फिल्म इंडिस्टरी सदमे में है और कई लोग तो यकीन ही नहीं कर पा रही हैं कि विक्रम जीत कमरपाल अब हमारे बीच नहीं रहे किस्सा टीवी आज आपको बिक्रम जीत कमरपाल की जिन्दगी की कहानी बताएगा हम जानेंगे कि कैसे बिक्रम जीत कमरपाल आर्मी से अभिने की दुनिया में आए और आर्मी के साथ इनका सफर कैसा रहा बिक्रम जीत कमरपाल का जन्म हुआ था 29 अगस्त 1968 को हिमाचल प्रदेश के सोलन में इनके पिता दुआर का नाथ कमरपाल भी भारत्य सेना में अफसर थे और उन्हें उनकी बहदुरी के लिए किर्टी चक्र से भी सम्मानित किया गया था इनके पढ़ाई हिमाचल प्रदेश ही नहीं देश के सबसे पुराने और बेश्ट बोर्डिंग स्कूल दा लॉरेंस स्कूल सनवर से हुई थी इसके बाद सन 1989 में ये भरत्य सेना में भरती हो गए सेना में 12 सालों तक सेवा करने के बाद ये मेजर की हैसित से सन 2002 में रिटायर हो गए सेना से रिटायर होने के बाद बिक्रम जीत उस फिल्ड की तरफ बढ़े जिसका हिस्सा बनने का खाब वो अपने बच्पन से देखते थे वो फिल्ड था अभी ने का फिल्ड दरसल दा लॉरेंस स्कूल में पढ़ाई के दोरान ये वहां होने वाले नाटकों में भी हिस्सा लिया करते थे इन्होंने एक नाटक भी लिखा था जिसका डारेक्शन भी इन्होंने खुद ही किया था इनका हुनर देखकर इनकी प्रिंसिपल ने इने कहा था कि स्कूल और कॉलेज के बाद तुम बंबे जाकर एक्टिंग में करियर बनाने के लिए महनत जरूर करना उन्ही दिनों में बिक्रमजीत ने फैसला कर लिया था कि जब भी वो सेना की नौकरी से अलग होंगे तब वो एक्टिंग जरूर करेंगे और हुआ भी यही सेना से रिटार होते ही बिक्रमजीत मुंबई आ गए और फिल्मों में काम करने के लिए संगहर्ष करने लगे खरता था लेकिन ये फिर भी चुपचाप ऐसे लोगों को जहिलते रहे जो इनके साथ भी कई दफ़ा गलत रविया अपनाते थे कुछ महीनों के संगहर्ष के बाद आखिर इन्हें कहीं किसी रोज नाम के टीवी सीरियल में पहली दफ़ा कैमरा फेस करने का मौका मिला इस फिल्म में इनके किरदार का नाम था रतन सिंग पूजा भटे द्वारा निर्देशित इस फिल्म में काम करने के बाद तो मेजर विक्रमजीत मानो भट कैम्प का पर्मानेंट हिस्सा बन गए इन्होंने भट कैम्प की कई फिल्मों में काम किया 2014 में रिलीज हुई विक्रम भट के फिल्म क्रियेचर 3D में मेजर विक्रम जीत इंस्पेक्टर 24 नाम के फॉरेश्ट अधिकारी के किरदार में दिखे थे इन्हें ये रॉल मिलने की कहानी बड़ी दिल्चस्प है दरसल विक्रम जीत किसी काम से विक्रम भट के आफिस गए थे वहां उन्होंने मजाक में विक्रम भट से कहा कि वो भी इस फिल्म में काम करना चाहते हैं विक्रम भट ने जवाब दिया क्रिचर के सभी करेक्टर्स के लिए आर्टिस्ट फाइनल हो चुके है एक forest officer का roll बाकी है लेकिन जिस तरह की तुम्हरी personality है उस roll में तुम fit नहीं बैठते हो इस पर विक्रमजीत ने विक्रमभट से कहा कि कम से कम एक बार उनका audition ले लिया जाए विक्रमभट इसके लिए राजी हो गए कुछ दिनों बाद जब विक्रमभट के office पहुँचे तो उन्होंने अपना गेट अप इस तरह का लिया जैसे कोई पांच अबाउट पुलिस वाला होता है उनकी दाड़ी भी बड़ी हुई थी उस दिन creature 3D के लिए उनका audition होना था विक्रमभट का वो लुक इतना intense था कि विक्रमभट के office में कोई नहीं पहचान पाया कि ये मेजर विक्रमभट कमरपाल है कुछ देर बाद जब विक्रमभट ने उन्हें नोटिस किया तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा उन्होंने बिना audition लिये ही विक्रमभट को इंस्पेक्टर चौबे के उस किरदार के लिए फाइनल कर दिया मेजर विक्रमभट ने अपने लगभग 20 साल लंबे करियर में 48 फिल्मों में कान किया इनके करियर की प्रमुख फिल्मों की बात करें तो ये नज़र आए पेज 3 Corporate Dawn Hijack Thanks Ma Rocket Singh Salesman of the Year अति थी तुम कब जाओगे Araction Murder 2 Joker जब तक है जान Dangerous इश्क क्या सूपर कूल है हम Hey Baby Heroine Grand Musti Horror Story Head Story 2 Two States प्रेम रतंधिन पायो The Ghazi Attack इंदू सरकार और The Power जैसी फिल्मों में इन्हें टीवी पर भी काफी काम किया है इनका सबसे प्रमुख टीवी शो था 24 जिसमें ये अनिल कपूर के साथ नज़राय थे और इस शो में इनके काम को काफी पसंद भी किया गया था इन्होंने कभी शादी नहीं की थी एक इंट्रिव्यू में इन्होंने कहा था कि ये इसलिए आजीवन अविवाहित रहे क्योंकि इन्हें लगता था कि अगर ये शादी कर लेंगे तो फिर ये अपने सपनों को भी कभी पूरा नहीं कर पाएंगे क्योंकि शादी करने के बाद इन्सान के उपर अपने परिवार की जिम्मेदारिया आ जाती है ऐसे में बहुत सारी ख्वाहिशें अधूरी रह जाती है और ये अपने जीवन को खुल कर जीना चाहते थे इसलिए शादी करना इन्हें एक जिंजट भराक काम लगता था मेजर बिकरमजीत कवरपाल केवल एक्टर ही नहीं थे वो एक लेखक भी थे और उन्होंने कश्मीर में तैनात भरते जवानों के जीवन के उपर एक फिल्म भी लिखी थी उस फिल्म को बनाने के लिए वो किसी प्रोडूशर की तलाश में थे वहीं लोगडाउन के बाद लोगों के जीवन के उपर भी वो एक शॉर्ट फिल्म बनाने वाले थे लेकिन अफसोस कि उनकी ये सभी प्लानिंग यूही रह गई आज यानी एक मई दो हजार इकीस को भरत पर कहर बनकर टूटी कोरोना की दूसरी लहने मेजर बिकरमजीत कवरपाल को भी अपना शिकार बना लिया मेजर बिकरमजीत कवरपाल भले ही फिल्मों में अधिकतर छोटे किरदारों में दिखी हो लेकिन उनके अधिकतर किरदार बेहद शशक्त और सोफिस्टिकेटिड होते थे छोटे परदे से लेकर सिल्वर स्क्रीन तक मेजर बिकरमजीत कवरपाल ने अपने हुनर से अपनी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग बना ली थी अब जब वो इस दुनिया से रुकसत हो चुके हैं तो कहा जा सकता है किसने प्रेमियो के एक बहुत बड़े वर्ग को उनके इस तरह से जाने से काफी आगात पहुँचा है किसा टीवी ईश्वर से प्रात्ना करता है कि मेजर सहब जिस भी दुनिया में हो सही सलामत हो और खुश हो जै हिंद कि में हो सही आगात पहुचा है